नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारत के 3rd aircraft carrier को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बड़ी अपडेट सामने निकल करके आई है। तो कुछ दिन पहले ही CSL यानी कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने भारत के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसे हम सब आईएनएस विक्रांत के नाम से जानते हैं, तो उसको भारतीय नौसेना को सौंप दिया था। और इसके बाद अब 15 अगस्त के आसपास हमारा जो पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको भारतीय नौसेना के बेड़े में एक्टिव कर लिया जाएगा। तो इसके बाद भारत के पास में दो एक्टिव एयरक्राफ्ट कैरियर हो जाएंगे, लेकिन इसके बावजूद भी भारतीय नौसेना पिछले काफ़ी ज़्यादा लंबे समय से 3rd aircraft carrier की डिमांड करती आई है, जिसको वे फ्लैट डेक और साथ में एक सुपर कैरियर के तौर पर डेवलप करना चाहते हैं। और इसका सबसे बड़ा कारण है चाइना, क्योंकि आप सबको पता होगा कि चाइना ने भी अपने 80,000 टन के फूजियान एयरक्राफ्ट कैरियर को लॉन्च कर दिया है, जिससे कि भारत के लिए जो खतरा है वो भविष्य में और ज़्यादा बढ़ेगा। खास तौर पर चाइना अपने इस एयरक्राफ्ट कैरियर का इस्तेमाल हिंद महासागर में अपनी प्रेजेंस को बढ़ाने के लिए करेगा। तो दोस्तों, इस सब के बाद चैनल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा लंबे समय से वीडियो नहीं आई थी, तो उसके लिए मैं आप सबसे माफ़ी चाहता हूं। तो अब हम जो रिपोर्ट निकल करके आई है उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों, CSL यानी कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, जिन्होंने भारत के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत को भी बनाया, तो ये इस साल के अंत तक अपने जो ड्राई डॉक है उसको तैयार कर लेंगे, जो कि लगभग 70,000 टन वजनी जो नेवल शिप है उनको बनाने में सक्षम होगा। अगर आप इस कैटेगरी की शिप की बात करते हैं तो आप सबको केवल जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं वही देखने को मिलेंगे, क्योंकि इतना जो डिस्प्लेसमेंट है वो आप सबको डिस्ट्रॉयर या फिर किसी सबमरीन का देखने को नहीं मिलेगा। और इसके बाद अगर आप इस ड्राई डॉक की बात करते हैं तो पहले इसको 2023 के एंड तक ऑपरेशनल करने का प्लान था, लेकिन कोविड के बावजूद भी अब इसको इस साल के एंड तक ही ऑपरेशनल कर लिया जाएगा। और इसको थेवरा में कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। तो इसके ऊपर कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने लगभग 1700 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। तो बेसिकली आप सब भी यहाँ से आइडिया लगा सकते हैं कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड को उम्मीद है कि भविष्य में उनको इंडियन नेवी और साथ में भारतीय सरकार के द्वारा एक सुपर कैरियर का जो ऑर्डर है वो दिया जा सकता है, क्योंकि इस ड्राई डॉक से 310 मीटर लंबे और साथ में 75 मीटर चौड़े एक नेवल शिप यानी कि एयरक्राफ्ट कैरियर को तैयार किया जा सकता है। इसके बाद यहाँ पर अगर आप CSL की बात करते हैं तो इन्होंने इंडियन नेवी को एक और ऑफर दिया है कि अगर वे एक सुपर कैरियर को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड केवल 5 साल के अंदर जो आईएनएस विक्रांत क्लास का एक और सिस्टर क्लास एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको तैयार कर सकते हैं। और इसके बाद कुछ दिन पहले ही एक स्केल डाउन ई माल सिस्टम को देखा गया था, जो कि खास तौर पर एक फ्लैट डेक वाले एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से यूज़ होता है और इसके इस्तेमाल से जो फाइटर जेट है और साथ में जो दूसरे नेवल एयरक्राफ्ट हैं तो वे अपने पूरे पेलोड के साथ में एयरक्राफ्ट से टेक ऑफ कर सकते हैं। तो इस तरह के सिस्टम के एक स्केल मॉडल को भी कुछ दिन पहले देखा गया था। साथ ही साथ यहाँ पर इंडियन नेवी ने अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स के लिए शुरुआती तौर पर लगभग 45 जो टेडी बियर फाइटर जेट है उनको भी खरीदने का प्लान बनाया है। बाकी बाद में इन एयरक्राफ्ट का जो नंबर है वो आप सबको 100 के आसपास जाता हुआ भी दिखाई दे सकता है। तो दोस्तों इस सब को लेकर के आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और ये जो 3rd aircraft carrier है तो ये हमारे टेडी बियर फाइटर जेट के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, तो इसके बारे में भी आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। तो बाकी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।